गर्भवती अंजलि को वो दोषी है, उसने हत्या की है, क्या उसको फांसी की सजा होगी?
ऐसी औरत को फांसी तो अगर वो दोषी साबित होती है तो फांसी ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि ऐसे
नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इसमें ग्राउंड मीडिया देख रहे हो। जैसे हत्याकांड को लेकर के यानी कि पूरा देश, पूरा हरियाणा हिल चुका है और एक ही बात कहने लग रहा है कि कहीं ना कहीं षड्यंत्र हो सकता है, बहुत बड़ा षड्यंत्र हो सकता है। सीबीआई जांच की मांग उठाई जा रही है लगातार करनाल के अंदर भी। कल भी पूरा हरियाणा, पूरा देश करनाल के सेक्टर बारह में इकट्ठा हुआ था और कल देर शाम लवली भी यानी कि इसी कड़ी में जो अंजलि के पति है, जो सबसे पहले लवली का नाम भी आता, क्योंकि सबसे पहले एफआईआर दर्ज करवाने वाले लवली ही है और सबसे ज़्यादा जो दुख हुआ था उस टाइम पर लवली को ही हुआ था। लवली ही दे शाम रात के ढाई बजे तक ढूंढ रहे थे जस को और लवली की ही पत्नी, उसको नहीं पता था कि मेरी ही पत्नी ने इतना बड़ा कांड कर रखा घर में ही एक शैतान यानी कि इंसानियत और हैवानियत, यानी इंसानियत की हत्या करने वाली जो हैवानियत प्रवृत्ति की जो बुद्धि उसकी पत्नी में थी, खुद उसने खुलासा किया कि मुझे नहीं पता था कि मेरी ही पत्नी ने इतना बड़ा कांड किया और ये मेरी पत्नी नहीं है। ऐसी बात उन्होंने कही है कि जस मेरा बेटा था, मेरा परिवार मेरा खून था और जो समाज मुझे सज़ा देगी, देगा वो मुझे मंजूर है। तो कई साथियों के कमेंट आने लग रहे थे कि गर्भवती महिला है, गर्भवती महिला को फांसी नहीं होगी, जानबूझ करके षड्यंत्र के तहत राजेश के परिवार को बचाने के लिए अंजलि का नाम लिया जा रहा है, पुलिस प्रशासन बिक चुका है। कई तरह के आरोप प्रत्यारोप जनता के द्वारा, करनाल की जो जनता उसके द्वारा भी लगाए जा रहे हैं। अभी बात यह है कि एडवोकेट रणबीर नरवाल हमारे साथ मौजूद है, हम बातचीत करेंगे दो चार मुद्दे मुद्दों को लेकर के जो आपके सवाल है उनके जवाब होंगे रणबीर जी के द्वारा। रणबीर जी, सबसे पहले तो राम राम जी।
राम राम जी, नमस्कार जी।
बिल्कुल सर, पूरा जो मामला है इससे पहले की वीडियो में भी आपने बता दिया था, आपने देख भी लिया था, क्या कहना चाहेंगे?
जी।
सबसे पहला प्रश्न ये कि क्या गर्भवती अंजलि को वो दोषी है, उसने हत्या की है, क्या उसको फांसी की सजा होगी?
देखिए अजय जी, अभी तक अंजलि जो है उसको आरोपी बनाया गया है, उसको अपराधी नहीं बनाया गया है।
जी जी। जी।
तो पहले तो मैं आपके दर्शकों को मेरा, मेरे जितनी बात संज्ञान में है और जितनी मेरी जानकारी है उसके अनुसार मैं ये कहना चाहूँगा कि वो अपराधी, उसको दोषी आरोपी बनाया गया, अभी दोषी करार नहीं दिया गया है।
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
दोषी करार मुकदमा चलेगा, पुलिस इन्वेस्टिगेशन होगी, कौन कौन इस जघन्य अपराध में शामिल हैं, किस किस का इसमें रोल है, कहाँ कहाँ कितना कितना रोल है, उसके हिसाब से पुलिस प्रशासन अपना काम कर रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
और मुझे उम्मीद है कि जैसे सीबीआई की मांग है, सीबीआई की जांच भी होनी चाहिए, लेकिन अगर हमारी वो पुलिस ही अगर इस मामले को निपटा देती है, सॉल्व कर देती है, तो फिर सीबीआई का कोई प्रश्न नहीं खड़ा होता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो पहले तो प्रथम दृष्टि तो वो अब दर्शक इस बात के लिए जानना चाह रहे हैं कि यहाँ भी हमसे पूछते हैं, बाहर विदेशों में भी साथी उनके फ़ोन आते हैं, क्या भारतीय संविधान के मुताबिक हत्या हो सकती है, वो उसको उसको फांसी मिल सकती है। देखो, जो हत्या आरोपी है, हत्या का दोषी नहीं है, हमारा दे, हमारे देश का संविधान है, हमारा तो इतना शानदार खूबसूरत कानून है हमारा, हम तो दुश्मन को कसाब को भी उसको अपने बचाव में कहने के लिए करोड़ों रुपए उस पर खर्च करते हैं, महंगे से महंगे वकील उसको प्रोवाइड करवाते हैं कि भाई आप बेगुनाह हैं, इस बात को साबित कीजिए।
हम्म। हम्म।
भारत का कानून कभी आंखें बंद करके किसकी किसी को सज़ा नहीं देता।
बिल्कुल।
तो फिलहाल तो ये बात बहुत दूर की है, उसको आरोपी बनाया गया, उसको दोषी नहीं माना गया फिलहाल।
बिल्कुल। जब वो यानी कि जब तक उसको आरोपी, अभी वो आरोपी है, दोषी जब हो जाएगी तब वो फांसी हो सकती है बाद में।
जी। अगर देखिए दोषी अगर उसको करार दे दिया जाता है माननीय अदालत ने, तो ऊपरी अदालतों में भी उसका अधिकार तो बनता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
हालांकि अगर एक बतौर वकील ना पूछो, एक व्यक्तिगत मेरी एक एक सामान्य साधारण इस देश का नागरिक और इंसान होने के नाते, तो मैं देखिए अजय भाई एक बात कहना चाहूँगा कि जिस क्रूर तरीके से उस मासूम बच्चे के दांतों को तोड़ा गया, गुप्त अंगों को काटा गया, उसके हाथों को तोड़ा गया, वो मासूम सा बच्चा तो कहते हैं कि भगवान का रूप होता है।
हम्म हम्म। हम्म जी।
और आप चाहे अमीर का महल वाले का बच्चा हो, चाहे झुग्गी वाले का बच्चा, मैं दावे से कहना चाहता हूँ आपके चैनल पे, अगर आपको ब्लड प्रेशर हाई है, किसी मासूम से प्यारे से बच्चे को, क्योंकि बच्चे सभी प्यारे होते हैं, भगवान का रूप होते हैं, उसको उठा के आप अपने सीने से लगा लीजिए।
हम्म हम्म। हम्म
मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपका जो बीपी लेवल हाई हुआ है वो भी आपका डाउन हो जाएगा।
हम्म।
प्रभु ने बच्चों की मुस्कान में इतनी जन्नत बख्शी है, और फिर हम किस तरीके से हमारा समाज कहाँ हम जा रहे हैं, विश्वगुरु देश के बाशिंदे कहलाने वाले, कि ऐसे मासूम और कोमल बच्चे जिसने दुनिया नहीं देखी, जिसके मन में कोई बैर भाव नहीं है, जो चलते सांप को भी पकड़ सकता है, उसको कितनी निर्दयता से, कितनी बेरहमी से मार दिया जाता है।
हम्म हम्म।
क्या हम देखते हैं, सर शर्म से झुक जाता, हम निशब्द हो जाते हैं। छः छः महीने की बच्चियों को रेप करके मार दिया जाता है, दो दो एक एक साल के बच्चे को, जस चार साल के बच्चे को कितनी बेरहमी से कत्ल कर दिया जाता है। तो इन लोगों के लिए कोई, मैं तो ये ये ज़रूर मैं सरकार से भी कहना चाहूँगा और माननीय अदालत से भी मैं ये गुजारिश ज़रूर हम करेंगे कि जब इस प्रकार के जघन्य अपराध में कोई मिलता है, उसके लिए प्लीज़ कम से कम आप ह्यूमन राइट की बात मत सोचे। उस वो आदमी जैसे ऐसे जघन्य अपराध कर देता है, वो अपने मानव अधिकार खो देता है।
बिल्कुल।
वो मानव होता ही नहीं है, वो राक्षस होता है, और राक्षस के लिए मानव अधिकारों का कोई स्थान नहीं है।
बिल्कुल। सर, एक और बात जनता लगातार कहने लग रही है कि इस महिला का कोई भी केस जो इसके प्रति है, कोई भी केस कोई भी वकील न लड़े, क्या कहना चाहेंगे? सभी करें कि किसी भी वकील ने इसका केस नहीं लड़ना चाहिए।
ऐसा होगा बिल्कुल।
जी।
मुझे लगता है कि आपको ध्यान हो तो मैं आपके चैनल पे बताना चाहता हूँ, रिम्पी हल्दर नाम की शायद कोई महिला थी, और एक पंधेर था और एक कोली था उसका नौकर, और निठारी कांड हुआ था, एक बहुत चर्चित कांड हुआ था बहुत पहले।
हम्म। हम्म।
वो किस निर्दयता के साथ जो उसका नौकर था, उनके बच्चों के दिल को, औरत के दिल को निकाल के ऐसा कुछ मीडिया में आता था, वो खा लेता था। और वहाँ गाज़ियाबाद कोर्ट में जो जो उनका केस चला था नोएडा या गाज़ियाबाद में, तो उनका कोई वकील खड़ा नहीं हुआ था। लेकिन देखिए, अपने अपने सबके मत हैं। मेरा एक अलग इससे भिन्न मत है कि कानून ने सबको अधिकार दिया है कि आप अपने आप को निर्दोष साबित करो, लेकिन वकीलों से भी हो सकता है कोई न कोई खड़ा होगा, वकील हो जाएगा उसके लिए।
बिल्कुल।
लेकिन वकील को भी जब हमें शपथ दिलवाई जाती है, हमें शपथ इस बात की नहीं दिलवाई जाती कि हम किसी गुनाहगार को, किसी ऐसे राक्षस को, पिशाच को बचाएं। हमें शपथ के वक्त ये होता है कि हम देश के संविधान के प्रति निष्ठा रखते हुए किसी के साथ अन्याय नहीं होने देंगे, ये हमारा लक्ष्य है। तो अब जब मुझे पता है कि इसने सामने वाले ने ये बिल्कुल अपराधी है और इसने ये इस जघन्य अपराध को अंजाम दिया है, तो कम से कम मेरा ऐसा व्यक्तिगत मानना है, तो मुझे परमात्मा को साक्षी मान के मुझे कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, झूठ ऐसा नहीं बोलना चाहिए फीस के लालच में कि मैं किसी ऐसे राक्षस को मैं बचाऊं।
बिल्कुल।
बाकी कोई वकील साथी खड़ा होगा नहीं होगा, देखिए वो उनका मैटर है, मामला है। और हो सकता है कि क्योंकि ये बड़ा गर्म मामला है इस वक्त और रहे भी गा, जिस तरीके से एक बेगुनाह को, मासूम को निर्दयता के साथ मारा गया है, पुलिस ने उसको आरोपी बनाया गया है, अगर कोई वकील उसके लिए पैरवी भी करेगा तो दूसरा
सरकारी, बिल्कुल कोई सरकारी वकील भी मिलता सर, जैसे दोषी।
सरकारी वकील, हाँ अगर कोई वकील खड़ा नहीं होता तो सरकार, देखिए जब कसाब को हम जिस जो डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी लोगों का हत्यारा था, उसको भी, विदेशी आतंकवादी को भी हमारे देश का कानून इतना खूबसूरत है कि वो उसको भी न्याय प्रक्रिया में जो हमें निहित है, जो एक आदमी को मिलता है अपना निर्दोष बेगुनाही साबित करने के लिए, उसके लिए भी हमने करोड़ों रुपए खर्च किए, तो इसको भी मिलेगा। ये तो ज़रूरी लाजमी है, हमारे देश का कानून इजाज़त देता है। और जैसे आपने पहला प्रश्न किया कि गर्भवती महिला को सज़ा की बात, जब तक ये दोषी सिद्ध होगी और जब तक कानून इसको फांसी के तख्ते तक लेके जाएगा, अगर ये गर्भवती है तो देखिए इसके गर्भ में जो जीव पल रहा है उसका तो कोई खोट नहीं है, उसकी तो कोई गलती नहीं है, उसने तो गुनाह नहीं किया है। तो जब तक ये प्रक्रिया होगी तो शायद इतना लंबा सिस्टम चलेगा, तो मुझे लगता है कि तब तक तो वो शायद स्कूल में जाने लग जाएगा वो बच्चा। और ऐसी औरत को फांसी तो अगर वो दोषी साबित होती है तो फांसी ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे आदमी समाज में देश के लिए कलंक होते हैं, और जो उसके गर्भ में शिशु पल रहा है वो उसको भी क्या संस्कार देगी और क्या बनाएगी।
उसको जन्म के तुरंत बाद ही उसको किसी ऐसे उसके परिवार के संरक्षण में छोड़ देना चाहिए उस बच्चे को भी। अब मीडिया के माध्यम से पता लगा है कि वो गर्भवती है या नहीं है, लेकिन देखिए मानवता के नाते, मानवता उस औरत के लिए नहीं है, लेकिन जो ढाई महीने का शिशु उसके गर्भ में पल रहा है उसके लिए मानवता तो बनती है, उसको मारने का कोई अधिकार नहीं है।
बनते बिल्कुल। बिल्कुल। तो लास्ट में करनाल प्रशासन से और हरियाणा सरकार से क्या आप कहेंगे कि इस मामले को जल्द से जल्द सुलझाए, क्योंकि पूरा हरियाणा पूरा देश सभी डरे हुए हैं कि आज वो घटना करनाल में घटे, कल किसी के साथ भी घट सकती है और ऐसे अपराधी को शायद जल्द से जल्द सजा देनी चाहिए।
काफ़ी साल पहले मेरे गांव में भी ये दो घटनाएं हुई थी।
बिल्कुल।
ऐसे ही किसी तंत्र क्रिया के चक्कर में किसी ने, और वो मामला दब के रह गया, कोई जांच हो नहीं पाई। लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से देश के लोगों से भी मैं ये कहूँगा कि हमें इसमें धैर्य रखना चाहिए। कानून है हमारे देश में, काम कर रहा है, कोई ऐसा खुद तालिबानी ऐसा हमें कानून नहीं बना लेना चाहिए भावना में आके कि इसको चौराहे पे खड़ा करके ऐसा कर दो, उसको ये कर दो। देश का संविधान है और ऐसे क्रूर अपराध के लिए हमारे देश में तड़फा के जो, जो ये जघन्य अपराध किया गया है, मुझे लगता है कि कानून उसको फांसी तो देगा, इससे कम तो मुझे नहीं लगता कि उसके लिए कोई सज़ा होगी।
बिल्कुल।
और जब तक जो आरोपी है और वो अगर बाद में दोषी सिद्ध होता है, चाहे वो पाँच साल का अरसा हो, ऐसा नहीं कि एक चौराहे पे लाया और उसको मार दिया। अगर किसी को सजाए मौत हो जाती है तो अजय भाई जी आ, वो बंदा उसको ये होगा कि इसको फांसी होगी, और वो जब तक पाँच साल तक भी अगर जिंदा रहता है जेल में, न्यायिक प्रक्रिया से वो गुजरता है, अधिकार अपील में जाता है, सुप्रीम कोर्ट तक, आ, माननीय राष्ट्रपति जी तक जाता है, वो महामहिम राष्ट्रपति के पास जाती है उसकी आखिरी में दया याचिका, वो हर पल जीता और हर पल मरता है, उसको ये भी बहुत, उसके लिए बहुत बड़ी सज़ा होती है। तो मैं जो आपका प्रश्न था कि आपके चैनल पे मैं ये कहूँगा कि सरकार के लिए मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि मैं मीडिया में सुन रहा हूँ कि फलां दिन खट्टर साहब आ जाएंगे, माननीय मुख्यमंत्री हैं जो हरियाणा के, उस दिन तो पुलिस बिजी रहेगी। भाई खट्टर साहब को कौन खाता है यार? खट्टर साहब के लिए मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी, मैंने भी आपको जींद में बसों में घूमते देखा है, तो आप का फर्ज बनता है कि आप पुलिस को कहो कि पुलिस प्रॉपर काम करे।
बिल्कुल।
ऐसा ना हो कि आपकी सुरक्षा में पुलिस लगी रहे कि किसी मासूम और जस का कत्ल कर दिया जाए।
बिल्कुल।
पुलिस को अपने आगे पीछे मत घुमाइए। ये केवल खट्टर साहब के लिए नहीं मैं कह रहा, मैं जो सभी पार्टियां, राजनीतिक पार्टियां और सभी देश में जो सरकारें, मैं सभी के लिए कहना चाहता हूं, भाई आप लोगों को कोई नहीं खाएगा, कोई नहीं खाने वाला आप लोगों का। आप लोग बहुत तेज आदमी हो, यहाँ तक आए हो, आपको कौन मार रहा, तो और कोई ऐसा हत्याकांड ना हो।
बिल्कुल।
और कोई मासूम की जान ना चली जाए। इसलिए नेताओं के चक्कर छोड़ के पुलिस को पुलिस को अपना काम करना चाहिए।
बिल्कुल।
नेता की सुरक्षा अपनी वो कर लेंगे।
बिल्कुल। चलो भाई, वीडियो आपने देख लिया। फिलहाल दो तीन मुद्दे थे जो संशय बना हुआ था कि गर्भवती महिला को लेकर के क्या उसको फांसी होगी या नहीं होगी, इसका जो स्पष्टीकरण है, इसका जो जवाब है वो आप सभी को मिल गया है। एडवोकेट रणबीर नरवाल जी ने जो बताया है। तो अभी जो कमेंट बॉक्स में आपने अपनी राय रखनी है जस हत्याकांड को लेकर के, आप अपने सोशल मीडिया के ऊपर justiceforjass आप ज़रूर लिखें। आप जो भी आपका प्लेटफॉर्म है वो लिख करके आप ज़रूर डालें, व्हाट्सअप पे या इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, हर जगह आप ज़रूर लिखें। और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय रखें, क्या कहना चाहेंगे एडवोकेट रणबीर नरवाल के जो विचार है इस पूरे मुद्दे को लेकर के। अब आपने अपनी राय रखनी है, क्या कुछ आप कहना चाहेंगे। वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। ग्राउंड मीडिया के लिए अपने कैमरा इंचार्ज के साथ मैं भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड मीडिया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।